आज मैं आपको बच्चों की खासी का एक बहुत ही आसान सा इलाज बता रही हूं जोकि बहुत ही असरदार है और इसका नाम है अजवाइन की घुट्टी मेरे चार साल के बेटे को जब भी कभी खासी होती है तो मैं उसको यही अजवाइन की घुट्टी बना करके देती हूँ और उसकी खासी बिल्कल ठीक हो जाती है इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ भी यह सिंपल सी होम रेमेडी शियर की जाए जिससे कि आपके भी थोड़ी सी हेलप हो जाए तो चलिए शिरू करते हैं अजवाइन की घुट्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कप पानी एक टेबल स्पून अजवाइन लीए है कच्ची अजवाइन लेनी है अजवाइन को सेकना नहीं है और एक टेबल स्पून दालेंगे और साथी में डाल देंगे ये अजवाइन मिक्स कर देंगे अजवाइन को पानी में अच्छे से अब गैस को ओन करके हाई फ्लेम पे रखेंगे और पानी में पहले उबालाने देंगे अभी आप देख सकते हैं कि इसमें उबाला गया है तो गैस को हमें कर देना है मीडियम लो फ्लेम पर अब मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे तब तक बॉयल करेंगे जब तक कि ये डेड़ कप का आधक अपना हो जाए ये जो अजवायन की घुट्टी आज मैं आपको बता रहे हूं ये बहुत ही फाइदे मंदे बच्चों के लिए अकसर ऐसा होता है कि जैस और जो बलकम जमा हो जाता है बच्चों के सीने में वो भी निकल जाएगा और इस अजवायन की घुट्टी को आप किसी भी मौसम में इस्तमाल कर सकते हैं और ये ड्राइ कफ और वेट कफ दोनों में बहुत ही ज़ादा असरदार है बॉयल होते होते अभी आप देख सकते ह ये आधा कप रह गया है तो अभी हम गैस को ओफ कर देंगे और गुड़ को इसमें डाल कर अच्छे से मिक्स कर देंगे गुड़ इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है तो अभी हम अजवायन की घुट्टी को एक कप में छान लेते हैं तो ये हमारी अजवाइन की घुट्टी बिल्कुल तयार हो गई है और अब मैं आपको बताती हूँ कि ये बच्चों को देना कैसे है और कितना देना है तो ये जो अजवाइन की घुटी है ये बच्चों को गुनगुना गुनगुना देना है यानि कि लिउक वाम देना है गरम गरम नहीं देना है और एक हपते में ही खासी बिलकुल ठीक हो जाएगी अगर बच्चा बहुत जादा छोटा है यानि कि एक साल से छोटे बच्चे क ये एक टी स्पून के बराबर देना है दिन में दो बार और एक से दो साल तक के बच्चों को आपको इसे केवल एक एक चमश देना है दिन में दो बार और अगर आपका बच्चा तीन से पांच साल के बीच में है तो आप इसको दो चमश दिन में दो बार दे पांच साल से उस भी बता दिया है सर्दीकर्मी बड़साथ जब कभी भी आपके बच्चे को खासी या फिक जकड़न हो सीने में तो आप इस तरह से अजवाइन की घुट्टी बना करके बच्चों को दें बहुत ही जल्दी रिलीफ मिलेगा बच्चे को और जमा हुआ कफपी निकल अगर आपको मेरी इस सिंपल सी होम रेमेडी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर तो जरूर करें और अपने एक्सपीरियंस भी मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में जरूर शेयर करें थाइंक यू हाव नाइस डे